सब्जियाँ और टमाटर इतने महँगे हो गए हैं कि हर रोज़ क्या बनाया जाए समझ में ही नहीं आता है। Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे आप डिनर में भी बना सकते हो और नाश्ते में भी खा सकते हो, जिसे बनाने के लिए हमें सिर्फ कच्चे केले की ही ज़रूरत पड़ेगी। और इसके लिए स्पेशल मसाला भी हम बनाएंगे, जिसे आप लंबे समय तक कैसे स्टोर कर सकते हो वो मैं आपको टिप्स और ट्रिक्स के साथ बताऊंगी। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। रेसिपी पसंद आए और आप मेरी आने वाली हर रेसिपी को देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलो फ्रेंड्स, इस मज़ेदार से रेसिपी को स्टार्ट करें। सबसे पहले हम यहाँ पे बैटर को तैयार करेंगे। इसके लिए यहाँ पे मैंने एक बाउल जितनी सूजी ली है और एक बाउल जितना यहाँ पे हम बेसन लेंगे। सूजी यहाँ पे हम मिक्सर ग्राइंडर के अंदर डालेंगे और इसे क्रश करके इसका पाउडर तैयार करेंगे। यहाँ पे हमें सूजी का एकदम बारीक वाला पाउडर तैयार करना है। इसी तरह से हमें एकदम फाइन वाला पाउडर तैयार करना है। अभी हम इसे एक बाउल के अंदर ट्रांसफ़र करेंगे। अगर आपके पास चावल का आटा है तो इसके अंदर ज़रूर डालिएगा हाफ बाउल जितना, जिससे यहाँ पे हमारे चिल्ले एकदम क्रिस्पी बनेंगे। अभी यहाँ पे हमने जो एक बाउल जितना बेसन लिया था इसे हम इसके अंदर डालेंगे। स्वाद के अनुसार नमक को डालेंगे, हाफ टेबलस्पून जितनी हल्दी पाउडर को डालेंगे और यहाँ पे हम थोड़ी सी हींग को भी डालेंगे। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर पानी डालेंगे। पानी एक साथ हमें बिल्कुल भी नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इसका यहाँ पे हम बैटर तैयार करेंगे। अगर आपने एक साथ पानी को डाल दिया तो इसके अंदर लम्स पड़ जाएंगे, तो ये बात का आपको खास ध्यान रखना है। यहाँ पे हमारा बैटर बनके तैयार हो चुका है। डोसे के लिए हम जैसे बैटर बनाते हैं वैसा ही सेम बैटर यहाँ पे हमें तैयार करना है। अभी हम इसे ढक के आधे घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ेंगे। आधे घंटे के अंदर सूजी को जितना फूलना रहेगा वो फूल जाएगी। बैटर यहाँ पे हमारा रेस्ट कर रहा है, तब तक यहाँ पे हम मसाला तैयार कर लेते हैं। इसके लिए यहाँ पे मैंने ये चम्मच का मेज़रमेंट लिया है। ये चम्मच से यहाँ पे हमें पाँच टेबलस्पून जितना साबुत धनिया को लेना है। वन टेबलस्पून जितनी सौंफ को लेंगे, वन टेबलस्पून जीरा लेंगे। यहाँ पे मैंने ड्राई कोकोनट लिया है और इसे पतली पतली चिप्स में कट करके तैयार किया है, तो अभी हम इसके अंदर डाल देंगे। मैंने छोटा सा एक टुकड़ा जितना ही लिया था कोकोनट को। छोटा सा एक नंग दालचीनी का डालेंगे, वन टेबलस्पून जितनी इमली को डालेंगे, एक नंग यहाँ पे मैंने काली इलायची को डाला है और यहाँ पे मैंने चक्रफूल को आधा डाला है। हाफ टेबलस्पून जितना यहाँ पे हम काली मिर्च को डालेंगे और हाफ टेबलस्पून जितना यहाँ पे हम लौंग को डालेंगे। गैस की फ्लेम को हम स्लो रखेंगे और स्लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए भून लेंगे। मसालों को भूनने से इसकी सेल्फ लाइफ बढ़ जाती है, तो इसे हमें भूनना बहुत ही ज़रूरी है और इसे लगातार चलाना है। नहीं चलाओगे तो मसाले जल जाएंगे, तो इसे लगातार चलाते हुए ही इसे भूनना है।
एक से डेढ़ मिनट के अंदर ही आप देख सकते हो कि मसाले बहुत ही अच्छे से भून चुके हैं। इसके अंदर से बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगी है। तो ये मसाले को अभी हम पूरी तरह से ठंडा करेंगे और ठंडा हो जाने के बाद ही हम इसे मिक्सर ग्राइंडर के अंदर क्रश करेंगे। सभी खड़े मसाले को मैंने मिक्सर ग्राइंडर के अंदर ट्रांसफ़र कर लिया है और अभी हम इसके अंदर डालेंगे पाँच टेबलस्पून जितनी रेड काश्मीरी मिर्च को। रेड काश्मीरी मिर्च डालने से मसाले का कलर बहुत ही बढ़िया आएगा, तो इसके अंदर ज़रूर डालना है। वन टेबलस्पून जितना यहाँ पे हम ड्राई जिंजर पाउडर को डालेंगे और टू टेबलस्पून जितनी शुगर को डालेंगे। वन टेबलस्पून जितना नमक को डालेंगे। नमक डालने से यहाँ पे मसालों की सेल्फ लाइफ बढ़ जाएगी। और आप अगर चाहो तो इसके अंदर नींबू सत्व भी डाल सकते हो। नींबू सत्व डालने से भी इसकी सेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। मैंने यहाँ पे इसलिए नहीं डाला है कि ये मसाला मैं आज तुरंत ही यूज़ करने वाली हूँ, इसीलिए मैंने इसके अंदर नींबू सत्व नहीं डाला है। इस तरह से हमें एकदम फाइन मसाले को क्रश करके तैयार करना है। अभी हम इसके अंदर डालेंगे टू टेबलस्पून जितनी शुगर को और टू टेबलस्पून जितना यहाँ पे हम इसके अंदर ऑयल को डालेंगे और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमारा कच्ची दाबेली मसाला बनके तैयार हो चुका है। आप इसे सिक्स मंथ तक एयर टाइट कंटेनर में भर के फ्रिज के अंदर स्टोर करके रख सकते हो और जब भी मन चाहे तभी आप दाबेली को बना सकते हो। इस तरह से मसाला आपका तैयार रहेगा तो दाबेली बहुत ही कम समय में बनके तैयार हो जाएगी। लेकिन दाबेली बनाने के लिए यहाँ पे हम पाव का यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि चौमासा चल रहा है तो चौमासा के अंदर कई लोग पाव नहीं खाते हैं। तो जो लोग पाव नहीं खाना पसंद करते हैं इनके लिए यहाँ पे हमने स्पेशली बैटर से ये दाबेली को बनाएंगे। लेकिन दाबेली हम तो अलग-अलग तरीके से बनाएंगे। Dabeli open chilla and dabeli chilla roll बनाएंगे। अभी हम यही मसाले का यूज़ करके कच्चे केले का मसाला तैयार करेंगे। यहाँ पे मैंने कच्चे केले को बॉईल करके तैयार किया है और कच्चे केले बॉईल हो जाने के बाद मैंने ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लिया है, जिसकी वजह से यहाँ पे कच्चे केले के छोटे-छोटे टुकड़े नहीं रहेंगे। यहाँ पे मैंने गैस के ऊपर एक पैन को चढ़ाया है और इसके अंदर वन डगरी जितना यहाँ पे हम ऑयल को डालेंगे। टेबल स्पून से नापेंगे तो चार टेबल स्पून जितना यहाँ पे हम ऑयल को डालेंगे। और ऑयल गर्म हो जाने के बाद यहाँ पे हमने जो मसाला तैयार किया है इसका यहाँ पे हम 80% मसाला इसके अंदर डाल देंगे। मसाले ऑयल के अंदर अच्छे से सौते हो जाने के बाद यहाँ पे हम इसके अंदर गुड़ इमली की चटनी को डालेंगे। सबको अच्छे से करेंगे मिक्स मिक्स मिक्स। अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद यहाँ पे हमने कच्चे केले को बॉईल करके तैयार किया है, इसे हम इसके अंदर डालेंगे। ये मसाले का टेस्ट खट्टा, मीठा और तीखा रहता है, तो यहाँ पे ऐसे ही हमें बनाना है। अगर आपको लगे कि इसका खट्टापन थोड़ा कम है तो आप यहाँ पे इसके अंदर नींबू का जूस भी निचोड़ सकते हो। अभी हम इसके अंदर नमक को डालेंगे, लेकिन यहाँ पे आपको टेस्ट करके डालना है क्योंकि हमने इसके अंदर दाबेली का मसाला डाला, इसके अंदर भी नमक था और गुड़ इमली की चटनी के अंदर भी नमक है।
यहाँ पे हमारा कच्चे केले का मसाला बनके तैयार हो चुका है। अगर आप इसे पाँव के अंदर स्टफ़ करने वाले हो तो इसी तरह से आपको गाढ़ा रखना है, लेकिन यहाँ पे हमें इसे चिल्ले के ऊपर स्प्रेड करना है तो यहाँ पे हमें इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालना पड़ेगा, इसे थोड़ा पतला बनाना पड़ेगा। यहाँ पे हमें न ज़्यादा गाढ़ा न ज़्यादा पतला, इस तरह से हमें मसाले को बनाना है। बैटर को हमने रेस्ट करने के लिए रखा था, इसे हम देख लेते हैं। सूजी काफ़ी पानी पी चुकी है और यहाँ पे बैटर गाढ़ा हो चुका है। तो अभी हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालेंगे, तीन से चार टेबलस्पून जितना, और बैटर को हम यहाँ पे एडजस्ट करेंगे। यहाँ पे हमें बैटर न ज़्यादा गाढ़ा न ज़्यादा पतला, इस तरह से हमें तैयार करना है। जैसे डोसे के लिए बनाते हैं वैसा ही सेम यहाँ पे हमें बैटर को रखना है। सबसे पहले हम dabeli open chilla बनाएंगे। इसके लिए यहाँ पे मैंने गैस के ऊपर तवा गरम करने के लिए रख दिया है। तवा भी बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अभी हम इसके ऊपर बैटर को डालेंगे। यहाँ पे हमें आधा चम्मच जितना ही बैटर को डालना है और इस तरह से हम स्प्रेड करेंगे। यहाँ पे हम छोटे-छोटे साइज़ वाले चिल्ले तैयार करेंगे। गैस की फ्लेम को हम हाई ही रखेंगे और हाई फ्लेम पे यहाँ पे हम चिल्ले को तैयार करेंगे। साइड में मैंने यहाँ पे ऑयल को डाला है। अगर आप चाहो तो यहाँ पे आप बटर और घी का भी यूज़ कर सकते हो। एक तरफ से अच्छे से गोल्डन हो जाने के बाद यहाँ पे हम इसे पलटा देंगे और दूसरी तरफ से भी हम इसे सेक लेंगे। ये पूरी तरह से गोल्डन ना हो जाए तब तक यहाँ पे हमें इसे सेक लेना है। दोनों तरफ उलट पुलट करते हुए यहाँ पे हम इसे गोल्डन कर लेते हैं। यहाँ पे हम एक तरफ चिल्ला बनाते जाएंगे और इसके ऊपर हमने जो कच्चे केले का मसाला तैयार किया है वो मसाले को इस तरह से हम स्प्रेड करेंगे। दो से तीन चम्मच जितना यहाँ पे हम मसाला स्प्रेड कर लेंगे। अभी हम इसके ऊपर पोमोग्रेनेट को डालेंगे और मसाला सिंग को मैंने यहाँ पे घर पे ही तैयार किया है तो मसाला सिंग को भी हम इसके ऊपर डालेंगे और बारीक सेव को भी डालेंगे। यहाँ पे हमारा dabeli open chilla बनके तैयार हो चुका है। अभी हम dabeli chilla roll को बनाएंगे। गैस के ऊपर मैंने तवा अच्छे से गर्म कर दिया। अभी यहाँ पे हम अंदर से बाहर की तरफ हम स्प्रेड करेंगे बैटर को। जैसे हम डोसा को स्प्रेड करते हैं वैसे ही यहाँ पे हमें सेम स्प्रेड करना है। अभी यहाँ पे मैंने वन टेबलस्पून जितना ऑयल को डाला। एक तरफ से गोल्डन हो जाने के बाद यहाँ पे हम इसे पलटा देंगे और दूसरी तरफ से भी हम इसे सेक लेंगे। दोनों तरफ से अच्छे से सीख जाने के बाद यहाँ पे हम गैस को ऑफ़ करेंगे। ऑफ़ करने के बाद यहाँ पे हम कच्चे केले का मसाला स्प्रेड करेंगे। मसाला अच्छे से स्प्रेड हो जाने के बाद यहाँ पे हम इसके ऊपर मसाला सिंग को डालेंगे, अनार के दाने डालेंगे और बारीक सेव को डालेंगे और यहाँ पे हम इसका रोल तैयार कर देंगे। अगर आपको तवे के ऊपर रोल करना नहीं जमता है, गर्म लगता है, तो आप किचन काउंटर पे भी रख के इसे रोल कर सकते हो। इसी तरह से हम सभी रोल को बना के तैयार करेंगे और पिज़्ज़ा कटर की मदद से हम इसे कट करेंगे।
यहाँ पे हमारे super tasty delicious dabeli chilla roll and dabeli open chilla बनके तैयार हो चुका है। इसे देखकर तो सबके मुंह में पानी आ गया होगा। तो रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। तो मैं निधि आपको फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड हैप्पी कुकिंग।